तो नमस्कार दोस्तों, मैं नाम रुद्रा, आप देखा RP Information. दोस्तों आज हमारे PUBG MOBILE के अंदर आ चुका है एक न्यू इवेंट जिसका नाम है tactical drill. एंड ऐसा इवेंट हमें PUBG MOBILE के अंदर ऑलरेडी दो बार देखने को मिला था, पर काफ़ी दिनों के बाद ये इवेंट आज हमें देखने को मिल रहा है। एंड काफ़ी ओपी इवेंट है क्योंकि इसके अंदर से आपको मिलने वाला है परमानेंट लेजेंडरी आइटम्स।
अभी मजा आएगा ना।
तो वीडियो को पूरा एंड तक देखो, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। एंड वीडियो अगर अच्छा लगे जरूर से एक लाइक कर देना वीडियो को। एंड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव टॉपिक्स को डेली वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, उसको क्लिक करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मेरा मिस ना करो। तो चलिए ज़्यादा न करके आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो इवेंट के ऊपर जो छोटे-छोटे बैनर रहते हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये tactical drill का इवेंट। एंड ये इवेंट चलने वाला है आज से लेके, मतलब 9 तारीख से लेके ये चलने वाला है नेक्स्ट मंथ के 8 तारीख तक। काफ़ी दिनों का ये इवेंट है। एंड अगर आप सही तरीके से खेलते हो, यहाँ पर कोई सा भी दो आइटम आप ले सकते हो बिल्कुल फ्री में, परमानेंट। तो आज ही से इसको खेलना स्टार्ट कर दो। एंड यहाँ पर आपको तीन आइटम देखने को मिलता है। सबसे पहले तो एक है नाइट वॉरियर सेट जो कि एक लेजेंडरी आउटफिट है। एंड इसी का हेड गियर भी है यहाँ पर, नाइट वॉरियर हेड गियर। साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक AKM का स्किन भी देखने को मिलेगा। तो तीनों में से आपको कौन सा सबसे बढ़िया आइटम लगा है नीचे कमेंट पे ज़रूर बताना। मैं तो फिलहाल ये आउटफिट को लेने वाला हूँ क्योंकि ये एक लेजेंडरी आउटफिट है। एंड इस बार रॉयल पास के अंदर AKM का स्किन भी आने वाला है। तो भाई AKM के स्किन के ऊपर अभी हम लोग नहीं जाएंगे। अगर फर्स्ट आउटफिट में कलेक्ट कर लिया परमानेंट, उसके बाद मैं AKM का स्किन सिलेक्ट करूंगा क्योंकि काफ़ी दिनों का इवेंट है, आप यहां से आराम से दो आइटम ले सकते हो। तो इवेंट के अंदर बेसिकली तीनों में से कोई सा भी आइटम जो आपको लेना है उसको पहले तो एक्टिव करना पड़ेगा। तो मैं जैसे माइंडसेट कर लिया मेरा कि मुझे आउटफिट लेना है, तो मैं यहाँ पर आउटफिट को एक्टिवेट करूँगा क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो एक मैसेज आ चुका है कि जब भी आप कोई सा भी आइटम को एक्टिवेट करोगे उसके बहत्तर घंटे बाद ही उसको आप चेंज कर सकते हो। तो पहले दिमाग को शांत करके सोचो क्या चाहिए आपको सब। तो आउटफिट आप एक्टिवेट कर सकते हो, नहीं तो आप AKM का स्किन भी एक्टिवेट कर सकते हो, आपकी मर्जी है। तो फिलहाल मैं आउटफिट को एक्टिवेट करता हूँ एंड यहाँ पर ओके कर देता है। तो देख सकते हो आउटफिट तो मुझे मिल चुका है, पर ये परमानेंट मुझे नहीं मिला है, अभी टेम्पोररी टाइम के लिए मिला है। तो जैसे कि देख सकते हो मेरे इन्वेंटरी के अंदर आउटफिट तो आ चुका है, काफ़ी ओपी सा आउटफिट है, लेजेंडरी आइटम है। तो मैं इसे अभी टेम्पोररी टाइम के लिए पहन कर खेल सकता हूँ, पर अगर मुझे इसको परमानेंट लेना है तो पूरा का पूरा इवेंट मुझे कंप्लीट करना पड़ेगा। तो अभी मैं इवेंट एक्सप्लेन आपको कर देता हूँ। तो बेसिकली यहाँ पर कुछ मिशंस है एंड इन मिशंस को अगर आप कंप्लीट करते हो तो डेली बेसिस में आपको यहाँ से 17 पॉइंट्स मिलने वाले हैं। एंड यहाँ पर इस आउटफिट को परमानेंट लेने के लिए आपको 90 पॉइंट्स का ज़रूरत है, तो इजीली आपका हो जाएगा। डेली बेसिस में आपको बस मिशंस को कंप्लीट करना है। एंड यहाँ पर एक spend a total of 30 UC का मिशन है, तो इसको अगर आप चाहो तो कंप्लीट कर सकते हो, नहीं करोगे तब भी ये कंप्लीट हो जाएगा, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो थोड़ा बहुत मैं मिशन एक्सप्लेन आपको कर देता हूँ, काफ़ी सिंपल मिशन है। तो फर्स्ट मिशन के अंदर आपको बोला गया है कि आपको टीममेट को एक लाइक देना है जब आपका मैच खत्म हो जाएगा, तो ये सबसे पहला मिशन है। सेकंड मिशन के अंदर बोला गया कि क्लासिक मोड के अंदर आपको 300 हेल्थ रिकवर करना है, मतलब कोई से भी आप बैंडेज मारो, हेल्थ किट मारो, एनर्जी ड्रिंक मारो, सब यहाँ पर काउंट होगा। साथ ही साथ यहाँ पर बोला गया कि आपको अपने फ्रेंड के ग्रुप के साथ एक मैच कंप्लीट करना है। नेक्स्ट मिशन के अंदर बोला गया कि टॉप 5 के अंदर आपको फिनिश करना है एक बार क्लासिक मोड के अंदर। एंड उसके बाद जैसे मैंने बताया स्पेंड है टोटल ऑफ 30 यूसी, मतलब 30 यूसी आपको स्पेंड करना है।
तो अगर आप इसे चाहो तो कंप्लीट कर सकते हो, आपको इसे भी स्पिन विन करते हो तो काउंट हो जाएगा, पर नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो उसके बाद लास्ट मिशन है कि आपको 400 मिनट गेम के अंदर स्पेंड करना है एक वीक के अंदर, मतलब ये वीकली मिशन है जहाँ पर आपको छः पॉइंट्स मिलेंगे। एंड आप ऊपर के साइड देख सकते हो 90 में से 9 पॉइंट आपको पहले से दिया जाता है। पर एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर आप अपना जो माइंड है उसको चेंज करते हो, मतलब अगर मैं तीन दिन बाद इस आउटफिट के बदले AKM को सिलेक्ट करने जाता हूँ तो मेरे जो पॉइंट अर्न किया वो सारे के सारे चला जाएंगे, ये भी आपको दिमाग में रखना है। एंड साथ ही साथ रूल के अंदर एक चीज़ भी बताया गया है कि अगर आप डेली लॉगिन नहीं करते हो इस इवेंट को खेलने के टाइम तो आपका पॉइंट भी माइनस होने वाला है, मतलब डेली आपको लॉगिन एक बार कर लेना है। तो ये कुछ रूल्स है, बाकी रूल्स अगर आपको पढ़ना है आप यहाँ पर पूरा का पूरा पढ़ सकते हो। एंड और एक चीज़ मैं यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ कि अगर 90 में से 89 पॉइंट आपका हो जाता है, एक पॉइंट से ये मिशन छूट जाता है, मतलब ये इवेंट छूट जाता है, तो आपको PERMANENT OUTFIT नहीं मिलेगा। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है। तो ध्यान से डेली बेसिस में आओ, लॉगिन करो, जो भी सारे मिशन है उसको कंप्लीट करो, तो आपको परमानेंट आइटम मिल जाएगा। अगर आप सही तरीके से खेल सकते हो तो दो आइटम आप ईजिली यहाँ से ले सकते हो। तो यही था ओवरऑल इवेंट, कैसा लगा आपको ये वीडियो नीचे कमेंट पे ज़रूर बताना। काफ़ी बढ़िया इवेंट एंड काफ़ी ओपी सा आउटफिट दिया जा रहा है PUBG MOBILE की ओर से। एंड पबजी वाले धीरे धीरे सुधर रहे तो भाई देखने में काफ़ी सही लग रहा है।
अरे देवा देवा देवा, मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला।
तो देखते हैं आने वाले टाइम के अंदर और भी कुछ अगर बढ़िया इवेंट आते हैं तो मैं ज़रूर उसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। पर ये इवेंट काफ़ी ओपी इवेंट है, परमानेंट लेजेंडरी आइटम आपको इस इवेंट से मिलने वाला है, तो ज़रूर से खेल लेना। काफ़ी सिंपल भी है, नॉर्मली खेलते खेलते कंप्लीट हो जाएगा आपका। तो यही था ओवरऑल वीडियो, कैसा लगा आपको ये वीडियो नीचे कमेंट पे ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा है ज़रूर से एक लाइक कर देना वीडियो को, एंड शेयर करना वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ, ताकि सब कोई फ्री में ये परमानेंट लेजेंडरी आइटम ले पाए। एंड अगर आपने मेरे को अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो भी कर सकते हो, मेरा इंस्टा आईडी है RP Information। तो चलिए फिर बात होगा और एक नया वीडियो के साथ, तो चलते हैं, have a nice day.